SPOM test के लिए कैसे रजिस्ट्रेशन करना है इसके बारे में डिटेल में जानेंगे। लाइव डेमो पूरा प्रोसेस बता देंगे कैसे आप लोग टेस्ट के लिए रजिस्ट्रेशन करोगे, सेंटर को कैसे सेलेक्ट करना है, ये सब के बारे में पूरा डिटेल में जानेंगे। आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा अगर आप इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लेते हो तो। सबसे पहले आप लोगों को भी पता है कि एलएमएस portal पे जा करके जो भी सेट का टेस्ट देना होगा उससे पहले उसका लेक्चर कंप्लीट करना होगा। जब हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा उसके दो से तीन दिन बाद टेस्ट के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। अब ये दो से तीन दिन क्यों लगता है ये मुझे भी नहीं पता। हो सकता है कभी आगे चल करके चौबीस घंटा के अंदर में रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, जैसे ही लेक्चर कंप्लीट हो, वो बात की बात है। आज का डेट में जब मैं वीडियो बना रहा हूँ सेम यही प्रोसेस है। जो भी सेट का आपको टेस्ट देना उस सेट का हंड्रेड परसेंट लेक्चर कंप्लीट होना चाहिए। जैसे कि सेट बी का लेक्चर अभी चल रहा है लेकिन सेट ए कंप्लीट हो चुका है, यानी कि जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा आप portal पे आ करके टेस्ट के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। कौन सा portal पे आना होगा सब कुछ डिटेल में बताएंगे। ऑफिशियल वेबसाइट पे आना, जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाओगे, और हाँ लैपटॉप और डेस्कटॉप के थ्रू ही रजिस्ट्रेशन करना। कभी-कभी मोबाइल फ़ोन से इस portal पे आओगे ना तो ओपन ही नहीं होगा। आपको H T T P S P M T dot I A I dot O R G का ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है। जैसे ही आओगे ना तो सबसे पहले ऊपर में सेंटर डिटेल शो करेगा, तो आप सेलेक्ट कर लेना इंडिया, कहाँ पे आप कौन से स्टेट में आप सेंटर चाहते हो, कौन से सिटी में चाहते हो, सर्च कर लोगे तो देख लोगे। पटना में मैंने पटना सर्च किया, पटना सिटी में कितना सेंटर है ये दिख गया। लेकिन अगर आपको देखना है कि पटना सिटी में जो भी सेंटर है वहाँ पे कितना सीट अवेलेबल है, स्लॉट अवेलेबल है, तो नीचे में ऑप्शन था वहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद फिर से हम लोग सिटी सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद सेंटर को सेलेक्ट करेंगे पटना में, उसके बाद एग्ज़ाम डेट को भी सेलेक्ट करेंगे, कौन से एग्ज़ाम डेट में, जहाँ जहाँ ग्रीन होगा वहाँ पे सीट अवेलेबल है, रेड होगा सीट अवेलेबल नहीं है, सिंपल सा बात है। तो उसके बाद यहाँ पे टाइमिंग भी शो करेगा, इसके हिसाब से आप लोग डिसाइड कर सकते हो। हो सकता है कि अगर आपके एरिया में सीट अवेलेबल ना हो तो आप चाहो तो दूसरे शहर में भी, जैसे कि पटना का बच्चा है, क्या पटना से थोड़ा सा आगे सौ किलोमीटर आगे मुजफ्फरपुर, तो क्या आप मुजफ्फरपुर में दे सकते हैं टेस्ट? टेस्ट कहीं भी पूरे इंडिया में कहीं भी दे सकते हैं, ये कोई डाउट आना ही नहीं चाहिए। आपको जहां भी सूटेबल लगे उस हिसाब से टेस्ट दे सकते हो। लॉगिन करने का दो ऑप्शन, आप चाहो तो SSP portal के थ्रू लॉगिन कर सकते हो इस portal पे, या ओटीपी के थ्रू। तो मैं SSP portal के थ्रू लॉगिन कर लेता हूं। जैसे ही लॉगिन करोगे डैशबोर्ड पे अगर आपका जो भी सेट कंप्लीट होगा, सेट ए कंप्लीट होगा, सेट बी कंप्लीट होगा, आगे चल करके अगर आप इस वीडियो को बहुत लेट से देख रहे हो तो आपको सेट सी भी देना होगा, कुछ ऐसे बच्चे होंगे सेट डी भी जिनको देना होगा, तो उनका देखना जो भी सेट कंप्लीट होगा ना तो यहाँ पे लिखा होगा कंप्लीटेड और बुक सीट का ऑप्शन होगा आपके स्क्रीन पे जैसे ही लॉगिन करने के बाद। और जो सेट कंप्लीट नहीं होगा ना तो इन प्रोग्रेस शो करेगा। क्या शो करेगा? In progress. जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा एलएमएस स्टेटस, उसके बाद ही आप बुक सीट पे क्लिक करोगे। जैसे ही बुक सीट पे क्लिक करोगे, यहाँ पे टिक करोगे, टिक करने के बाद प्रोसेस पे क्लिक करोगे, इसके बाद आप अपना सेंटर कहाँ देना चाहते हो इंडिया में, तो सबसे पहले कंट्री सेलेक्ट करोगे, कौन सा स्टेट में, तो वो अपने हिसाब से जहाँ पे आप टेस्ट देना चाहते हो सिटी को सेलेक्ट करोगे। इसके बाद सेंटर, उस सिटी में कहाँ कहाँ सेंटर, तीन जगह सेंटर होगा या चार जगह, जितना एक जगह होगा तो एक का ऑप्शन आएगा। उसके बाद आपको एग्जाम डेट को सेलेक्ट करना है, जो भी ग्रीन होगा वहाँ पे सीट अवेलेबल होगा, उसके हिसाब से आपको टाइमिंग शो करेगा। आप जो टाइमिंग में बुक सीट पे, यहाँ पे साइड में बुक सीट है, बुक नाउ, वहाँ पे आप अगर आप क्लिक करते हो तो जैसे ही क्लिक करोगे, कोई भी सेट का अगर आप टेस्ट देने जाओगे पाँच सौ रुपया फ़ी है टेस्ट का, रजिस्ट्रेशन फ़ी, एग्जाम फ़ी मान लो, यही समझो, जो समझना है आपको समझो। बुक पे क्लिक करोगे, फाइव हंड्रेड का पेमेंट करोगे, जैसे ही पेमेंट करोगे आपका काम हो गया, रजिस्टर कर लिए टेस्ट के लिए। इसके बाद टेस्ट के दिन आप टेस्ट देने जाओ, एडमिट कार्ड आप portal से डाउनलोड कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। यहाँ पे पेमेंट का बहुत सारा ऑप्शन है, क्यू आर कोड से पेमेंट कर सकते हो, debit card, credit card, wallet से भी पेमेंट कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, पेमेंट कीजिए, आपका काम हो गया। वैसे आप लोगों की जानकारी के लिए बता दें, एल एम एस portal हो या टेस्ट के लिए रजिस्ट्रेशन कर रहे हो, दोनों portal का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आप मोबाइल फ़ोन से वीडियो देख रहे हो, मोबाइल फ़ोन से रजिस्टर करने जाओगे, हो सकता है नहीं क्लिक हो, नहीं वहाँ पे एरर शो कर जाए, टेस्ट के लिए रजिस्ट्रेशन ना कर पाओ, तो हो सकता है क्रोम वर्जन में खोलोगे मोबाइल पे ना तो काम कर जाएगा। ये चीज़ अपने माइंड में रखना, ये नहीं कि डाउट पूछने लगना है ये सब चीज़ें। और नहीं मोबाइल पे हो तो लैपटॉप पे कर लो, इतना प्रॉब्लम वाली बात है नहीं। वैसे मैंने बता दिया, क्रोम डेस्कटॉप वर्जन में मोबाइल पे भी यूज करोगे ना तो ये portal पे आओगे, टेस्ट वाला portal पे, तो काम कर जाएगा।